तो 2014 में जब नरेंद्र भाई मोदी की सरकार केंद्र में आई तो उसके बाद एक बहुत ही अच्छा निर्णय उन्होंने किया कि जो Padma Awards है वो देश भर में जो जाने जाते हैं उनको तो मिलते ही है, जो जाने माने नाम है उन सबको, और वो तो मिलते रहेंगे, उन्होंने अच्छा काम किया है तो।
सेवा पर्यावरण।
लेकिन पद्मा अवार्ड सिर्फ उन्हीं लोगों को मिले और जो सामान्य लोग हैं जिन्होंने कोई लोकल कम्युनिटी में, लोकल अपने ज़िले के या गांव के स्तर पर भी काफ़ी अच्छा काम किया हो, तो वो भी रिकग्नाइज हो पद्मा अवार्ड से। ये लोग छूट ना जाए ये जो पद्मा अवार्ड की जो सिस्टम है उससे। तो ये रिस्पेक्ट, ये ऑनर अगर उनको नेशनल लेवल पे मिलेगा तो और लोगों को भी एंकरेजमेंट मिलेगा और लोगों को भी उससे प्रेरणा मिलेगी। तो आप देख सकते हैं कि ये एक Enviornmentalist के तौर पे ये Tulsi Gowda जी को पद्मा अवार्ड मिला आज। तो Tulsi Gowda जी कोई बड़ी फैशनेबल Enviornmentalist एक्टिविस्ट तो है नहीं जो फ्लाइट में घूमते हैं, 5 स्टार होटल में रहते हैं, विश्व की कॉन्फ्रेंसिस और सेमिनार में जाके भाषण देते हैं बड़े बड़े। ये तो डूअर है। Karnataka के Forest डिपार्टमेंट के साथ 50 साल तक डेली वेजर के रूप में काम करके उन्होंने 1 लाख वृक्ष न केवल बोए लेकिन फिर उनका नर्चर भी किया, उनको बड़े भी किए उन्होंने। और ये Forest का encyclopedia कहे जाते हैं Tulsi Gowda जी, तो उनका ये पद्मा अवार्ड से सम्मान हुआ, जो रियल में डूअर है, जो इन एक्शन Enviornmentalist है।
Professor doctor Sujay Kumar Guha, विज्ञान एवं इंजीनियरिंग।
फिर आप ये देखिए, ये जो है Rahibai पोपेरे, Maharashtra के एक छोटे से गांव से है और वहाँ पे सेल्फ हेल्प ग्रुप को वो ये जो बीज है किसान के लिए काफ़ी महत्व की चीज़ जो है उसके लिए वो मदद करती है, कंट्रीब्यूट करती है। और जो हमारे बीज की जो देसी वैरायटीज़ है उसको उनको भी प्रपोगेट करती है और बाय एक्शन वो खुद तो करती ही है, औरों को भी एंकरेज करती है। तो एक Farmer है, उनको पद्मा अवार्ड मिले, एक Progressive Farmer है, एक अच्छी महिला किसान है Maharashtra के एक छोटे से गांव की, Ahmednagar विस्तार की, तो उनको भी पद्मा अवार्ड मिले। ये भी आपने शायद पहले कभी, मुझे मालूम नहीं है, देखा होगा या नहीं देखा होगा, लेकिन 2014 के बाद जो नरेंद्र भाई ने नीति बनाई उसके बाद तो ये हम देखते ही, और वो भी बेयरफुट होके आपने देखा होगा कि अवार्ड ले रही थी।
डॉक्टर योगेश प्रवीण, मरणोपरांत साहित्य एवं शिक्षा, उनके भाई श्री कमिल।
और ये तीसरे जनाब, ये मैंगलोर Karnataka से है, ये एक ऑरेंज बेचते हैं, नारंगी बेचते हैं, संतरे जिसे हम कहते हैं, और ऑरेंज सेल करके उन्होंने कुछ पैसे बचाए, फिर ज़्यादा पैसे बचाए, फिर ज़्यादा पैसे बचाए, तो अपने प्रॉफिट के सारे रुपए बचा के उन्होंने अपने गांव में स्कूल बनवाई। तो ये भी बेयरफुट आप देख सकते हैं कि Rashtrapati Bhavan में अवार्ड लेने के लिए आज आए थे। तो ये काफ़ी अच्छी नरेंद्र मोदी सरकार की नीति है। और पद्मा अवार्ड्स की वेबसाइट पर आपको ऐसे बहुत सारे रोचक उदाहरण 2014 के बाद मिलेंगे आम आदमी अचीवर्स के, इंस्पायरिंग अचीवर्स के।
श्री मधु मंसरी, हसमुख, कला लोक संगीत।